हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आप सबी लोगों का मायके से मिली है इतनी बड़ी खुशी कि मुझे वदलब रहा नहीं गया और मैं ये वीडियो बनाने के लिए बैठ गई हूँ और आगे आप जान पाएंगे कि मायके से क्या खुशी मिली है और बाराबर मेरे मैं तुरंत हो जाओं तुरंत सबसे मिलूं लेकिन क्या है कि थोड़ा सा बेट बेट करना पड़ेगा मुझे भी थोड़ा सा बेट करना पड़ेगा चीजों को ऐसी छोड़के नहीं जा सकते और मैं जैसे थी वैसे ही वीडियो बनाने बैठ गई हूँ आप देख लीजे म अब भुवा बन गए इसलिए इतनी मिठाई आए खाने के लिए मंगाया है खा रहे हैं बैटे हैं तो आदि मिठाई उन्हें कर दी अच्छा बुवा तो तुम पहली बार नहीं बने यार इस से पहले भी बुवा बन चुकी हो तो इतनी मिठाई क्यों खाती है तुम यार दो मैं जब पहले भूए भानी थी मेने पहले भी इदिनी मिठाई ज़िया है तै तो दुम कोई मुझत गाती हॅँ कर कि आ अद वा गृया हु हूँ स्यज來了 IS जब बॉओने बूद आफ और यापी कहा है इतना जूम्ट बोलते हो बच्चे यह सब बहुत करते हैं था हम ने बच्पन में किया है रही अर सब करों कहते हैं अच्छा और दमाटा करते हैं कि अच्छा चलो पूपा वाली सकल भी दिखाऊ पंजीडी फाक के लिए यह फूपा वाली सकल है और पूपा आप क्या बोलते हैं इसको फूपा चोटे बाबु के लिए मेमान के लिए गानागा के सुनाएंगे अपनी खुशी जाहिर करेंगे यह फूपा कैसे बने हैं कि लिए फाके नहीं बताएंगे यह फूपा लोग टकले होते हैं इसको दिखा दिया इन्होंने हम लोग सोहर गाएंगे और पूपा को सोहर आता नहीं फूपा लोग सोहर गाएंगे ना किया या यहाना गया है वा डूपा कैना टिल की बाता गया। अध् कि यहान ए ठैपको। तुमसी घड़कर दुनिया मे न देखा कोई और जुबा पर आज दिल की बाता गई। अच्छा गा रहे हुँ, मेरे लिए कभी नहीं कहा रहे हैं, बाबु के लिए घाना गा रहे हैं और मुझे भी कोई घाना वाना नहीं आता है, लेगिन मैं स्वृवत गाउंगी तो कुछ इस तरीके से हमने नन्य बाबु का जो है स्वागत किया है, वेलकम किया है और वीडियो के माध्यम से आप अच्छी तरीके से देख पा रहे होंगे और मैं बनी हूं हुआ दोबारा से बनी हूं हुआ जो को भी मेरा वीडियो देख रहा है प्लीज मेरे वज़े से हसना मत भाई यार तकला हो गया हो तकले लोग वीडियो नहीं बनवा सकते हैं नहीं भावी को क्या हुआ है बेटा या बेटी तो और लास्ट में एक बात कि आज मैं इतनी ज़्यादा खुश हूं कि मैं वीडियो को लाइक शेयर चैनल और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बिलकुल भी नहीं कहूंगी बस यहीं पर करते हैं वीडियो को बंद तक लिए बदी बपाइ पुश हुत।